हेलो फ्रेंट्स, वेलकम तो स्टाइल बाय महग आज की हम इस वीडियो में हाई लो कुर्ती की कटिंग और स्टीचिंग सीखेंगे तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं वीडियो के लास्ट में मैंने इसको पहन के दिखाया है तो आप उस तरीके से स्टाइल कर सकते हैं अगर आप beginners हैं तो आप इसकी cutting देहान से देखिए सकी cutting और stitching मैंने बहुत आसान तरीके से बताई है तो वीडियो को शरू करते हैं मैंने कुर्थी को बनाने के लिए 2 मीटर rion fabric लिया है रियोन फैब्रिक पे इसकी फिनिशिंग बहुत ही अच्छी आती है वैसे आप कोई भी फैब्रिक ले सकते हैं अब हम फैब्रिक को लेंद के साइट 4-fold कर लेंगे यह देखिए मैंने 4-fold करके रख लिया है अब हम इसकी मार्किंग करेंगे तो हम पहले इसकी लेंद मेजर कर लेते हैं फिर इसकी विद मेजर कर लेंगे इसकी लेंद हमने लिए 43 इंच आप अपने हिसाब से कम्या जादा भी कर सकते हैं और विद हमने लिए 14 इंच अब शोल्डर की मार्किंग से हम स्टार्ट करते हैं तो शोल्डर हमने लिया है साथ इंच तो साथ इंच पे हम मार्क लगा लेंगे और अब आर्म होल का मार्क कर लेंगे तो आर्म होल हमने लिया है साड़े साथ इंच साड़े साथ इंच पे हम मार्क करके टू स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे ये देखिए कुछ इस तरीके से ड्रॉ करनी है लाइन अब इसके बाद हमें लेना है चेस साइज तो चेस साइज हमने रखा है 10 सैंटी मीटर आप अपने हिसाब से कम या जादा कर सकते हैं इसके बाद हम लेंगे वैस साइज तो वैस साइज हमें सिंपली कुर्टी की तरह शोल्डर के साइज से 15 इंच पर मार्किंग करते हुए वैस साइज मिजर्मेंट ले लेना है तो वैस साइज हमें लेना है 9 सैंटी मीटर अब हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे best size के बाद हमें लेना है hip size तो hip size भी हम simply कुर्टी की तरह लेंगे shoulder की side से 20 पर mark करते हुए हम hip size ले लेंगे hip size हमें रखना है 11 cm इसकी भी हमें एक straight line ड्रॉ कर लेंगे और please friends अगर आप beginners हो तो बिना skip की हुए last तक जरूर देखना अब friends हम length measurement कर लेंगे तो front part की हमें length लेनी है 33 inch तो हम mark कर लेंगे 33 inch पर और back part की हमें लेनी है 36 inch तो 36 inch पर mark कर लेंगे अब हम fitting लगा लेंगे तो हम fitting की marking कर लेते हैं तो friends हमें कुर्ती की down side पीछे की तरफ पूरी नीचे तक लेनी है तो हम नीचे तक marking कर लेंगे देखिए कुछ इस तरीके से यह हमने marking कर ली है अब हम front part और back part का निशान लगा लेंगे तो हम इस तरीके से draw कर लेंगे निशान ऐसे ही हम back part का निशान draw कर लेंगे और friends एक बात याद रखनी है कि हमें पहले cutting करनी है तो back part से start करेंगे cutting यह हमारी marking complete हो चुकी है अब हम shoulder का mark कर लेंगे तो पहले back part का shoulder का mark कर लेंगे फिर front part draw कर लेंगे यह हमारा shoulder का mark कंप्लीट हो गया है अब हम cutting कर लेंगे तो back part से हम start करेंगे यह हमारी cutting complete हो गई हम बचे हुए कपड़े को side में हटा देंगे अब front और back को अलग-अलग कर लेंगे तो अब हम back part side में रख देंगे और front part की cutting कर लेंगे सिर्फ front part को रखते हुए हम shoulder की cutting कर लेंगे ऐसे ही bottom की cutting कर लेंगे यह हमारी cutting हो गई है अब हम sleep की cutting करेंगे तो sleep का कपड़ा मैंने ले लिया है four folded कपड़ा रखना है हमें और length मैंने लिए है 20.5 इंच और अब हम shoulder कर मार्किंग कर लेंगे तो shoulder मैंने लिया है 7.5 इंच अब हमें 3 इंच पर मार्क कर लेना है फिर हम shoulder draw कर लेंगे इस तरह से यह हमारा shoulder draw हो गया है अब हम bottom ले लेंगे इसका तो bottom लेंगे है 6 इंच तो 6 इंच में मार्क करके एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे इस तरीके से यह में लाइन रो हो चुकी है अब इसके कटिंग कर लेंगे अब यह देखिए हमारी कटिंग हो चुकी है कपड़ा बचा हुआ मैंने साइड में कर दिया है अब हम फ्रेंट शोल्डर की कटिंग कर लेंगे यह मैंने फ्रेंट शोल्डर की मार्क ड्रॉ कर लिया है अब हम तू साइड को लेकर फ्रेंट शोल्डर की कटिंग कर लेंगे फ्रेंट यहाद अखना है टू साइड को लेकर यह देखिए हमारी कटिंग हो गई है अब हम इसकी फिटिंग लगा लेंगे तो पहले इसका बॉटम हम डबल फोल्ड कर लेंगे फिर फिटिंग लगा लेंगे इस तरीके से हमें फिटिंग लगानी है यह देखिए फ्रेंट्स हमारी स्लीप्स रैडी है अब हम कुर्टी को स्टिच कर लेंगे तो पहले हम नेक कट कर लेंगे तो मैंने यहां पर बुक्रम ले लिया है इसकी विथा में लेनी है 3.5 इंच तो 3.5 इंच पर मार्क कर लेंगे और डीप लेनी है हमें 6 एंच पर 3 इंच पर मार्किंग करेंगे आफ पर अब हम इन पर लाइन ड्रोगा है यह देखए कुछ इस तरीके से लाइन ड्रोग करनी है हमें यह हमारी lines draw हो गई है अब हम पहले उपर की side के neck की marking कर लेंगे तो वन इंच पर mark लगा के मैं गोलाई लगा लूँगे यह हमारे उपर वाले गले की marking हो गई है अब नीचे हम कुछ इस तरीके से draw कर लेंगे friends अब हाफ आफ इंच एक्स्ट्रा मार्किंग करेंगे हम पूरे गले में यह हमारी मार्किंग कम्प्लीट हो गई है अब हम अच्छे से इसकी कटिंग कर लेंगे तो फ्रेंड्स मैंने पिन लगा ली थी ताकि यह दर उदर से लिपना हो अब हम कटिंग कर लेंगे यह देखिए कुछ इस तरीके से कि यह हमारे नैक की कटिंग कंप्लीट हो गई है अब हम कपड़ा ले लेंगे उस पर नैक को रखेंगे फिर उस पर सिलाई लगा लेंगे यह देखिए हमें सेफटी पिंसेस को पिनप कर देना है ताकि इधर उधर सिलिप ना हुए झालत थे लेंगेंर येपर, क्योख मेट जए में लेगा लेंगे वाँ ग्या Спॉँड़ा, क्वश्भ़ा ведь उ हमें उसे हां हुएंचे, इघ़ ग Сंब्सक्त, लो derिट हरा चालीट हुएंट अब थोड़ा थोड़ा कप्ला छोड़ते हुए हम कटिंग कर लेंगे कुछ इस तरीके से हमें कटिंग करनी है हमारी कटिंग हो गई है अब हम इसको फोल्ड कर लेंगे अंदर की तरफ थोड़े-थोड़े कट लगाते हुए हम इसको फोल्ड कर लेंगे यह हमारा नेक बनके रैडी है अब हम इसको कुर्ति में अटेज कर लेंगे तो कुर्ति का फ्रेंट पार्ट लेंगे उसके सेंटर में हमें एक कट लगा लेंगे यह देखिए कुछ इस तरीके से हमें कट लगाना है और नेक के सेंटर में भी हम कट लगा लेंगे यह देखिए फ्रेंट्स कुछ इस तरीके से हमें कट लगाना है अब हम नेक के सेंटर को कुर्ति के सेंटर से अटेज कर लेंगे और सिलाई लगा देंगे पूरे नेक पर अब थोड़ा थोड़ा कपला छोड़ते हुए हमें कटिंग कर लेनी है इसकी फ्रेंट्स देहान से कटिंग करना इस नाइक को सिधा करके उस पर इसलाई लगा लेंगे हमारा नेक बनके रैडि है अब बैक पार्ट के नाइक को कटिंग कर लेंगे विग पार्ट को सेंटर में फोल्ड करते हुए कि त्रींच की विद्ट लेनी है हमें डीप हमें लेनी है त्रींच मार्किंग करने के बाद हम टू स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे कुछ इस तरीके से फिर नेक की गोलाई लगा लेंगे ये देखिए one centimeter का निशान लगा कर हम इसके गुलाई लगा लेंगे ये हमारी गुलाई लग चुकी है अब हम इसके cutting कर लेंगे ये हमाएं neck की cutting complete हो गई है अब हम इस पर पट्टी लगा लेंगे तो इस तरहीके से पट्टी लगानी है डबल फोल्ड करते हुए हमें पट्टी लगानी है यह हमारी पट्टी लग चुकी है अब हम इसको बैक साइट की तरफ फोल्ड करते हुए दो सिलाई लगा देंगे अब पहले शोल्डर को हम अटेच कर लेंगे शोल्डर को अटेज कर लेना है और फिटिंग लगा देनी है नीचे और बॉटम को डबल फोल्ड कर लेना है देखिए यह हमारी कुर्ती तयार है अब हम इसमें स्लीव अटेच कर देंगे तो कुर्ती को उल्टा रखना है और स्लीव को सीधा रखते हुए हम कुर्ती की अंदर साइट से अटेच करेंगे यह देखिए कुछ इस तरीके से यह हमारी कुर्ती रेडी है हमने स्लीव पर मोती लगा देंगे इसको जॉइन करने के लिए वो मोती में सुई और धागे की हैप से लगाऊंगी कुछ इस तरीके से यह देखिए फ्रेंड्स हमारा मोती लग गया है अब धागे को कट कर लेंगे अब हम इसकी लटकन तयार करेंगे तो बॉटम में लटकन लगाने के लिए हम इसकी लटकन की कटिंग कर लेंगे तो आप किसी भी गोल चीज की मदद से राउंड शेप ड्रॉ कर लें कुछ इस तरीके से उस पर मार्क कर लें अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे यह देखिए कुछ इस तरीके से ने कटिंग कर ली अब इसको ट्रैंगल शेप में रखते हुए हम स्वी से मोती अटेच कर लेंगे पहले हम इसमें दो बार टांका मारेंगे फिर उसके अंदर मोती डालेंगे धागे में और फिर उस लटकन को हम कुर्टी के बॉटम से अटेच कर देंगे यह देखिए फ्रेंड्स इस तरीके स और यह हमें फाइफ सेंटिमेटर की दूरी पे लगानी है फाइफ सेंटिमेटर का हम मार्क लगा लेंगे पूरी कुर्टी के बॉटम में और इस तरीके से हमें पूरी कुर्टी की मार्किंग पे लटकन लगा लेनी है झाल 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 हमारी कुर्थी का बॉटम तयार है अब हम इसकी स्लेव में लटकन लगाएंगे तो स्लेव में हमें तो सैंटी मीटर पर मार्क लगाना है पूरी स्लेव में तो सैंटी मीटर कर मार्क लगाना है यह देखिए कुछ इस तरीके से हमें मार्क लगा लेना है पूरी स्लेव में फिर उस पर लटकन जॉइन कर देनी है हमें मार्किंग पर हम इस पर लटकन लगा देंगे कर दो बुब स्लेव प्रॉप में वाई उनी हो जा देखिए कर दो सैंटी मीटर दोक्तिंग कर आप लगास teatीं रहा हमें, यहा हमें这些 बड़ों. बार्द बारे को खानवा तर्वार जुटती आसवी आजटी आसजान मुझे की नियुक्छान जूराश और के नियुक्त है जूत आसब में आखिए और ने ख़ूर कोड़ी विर सप्लिवान को जूते हैं स्टीचिंग की फुल वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है तो प्लीज उसको भी जा कर देखें यह हमारी कुर्ती बन कर तयार है आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी फिनिशिंग से हमारी लटकन लग गई है तो फ्रेंड्स ऐसी ही और वीडियो सब्सक्राइब करें थाइंक यू फॉर वाचिंग